नमस्कार दोस्तों, आप सभी लोगों का मेरे चैनल पे स्वागत है। तो आज हम बहुत ही इंटरेस्टिंग और सीख लेने वा सीख देने वाली स्टोरी लेके आए हैं। तो स्टोरी का टाइटल है the powerful foe. The the का मतलब होता है जब किसी चीज़ को स्पेशल बनाया जाता है तो द का यूज़ होता है, और पावरफुल मीन्स होता है शक्तिशाली, फो मीन्स होता है एनिमी, दुश्मन। तो पूरा टाइटल है शक्तिशाली दुश्मन। तो चलिए हम स्टोरी को पढ़ते हैं और पिक्चराइजेशन से आपको पता चल ही गया होगा कि किस पे किस पर ये स्टोरी है। तो ये स्टोरी मेंढक के ऊपर है और आगे आपको पता चलेगा और ये किस और किसकी स्टोरी है। तो चलिए पढ़ते हैं। वंस एक बार, देयर वहाँ, वॉज था, a deep, a deep means एक गहरा, वेल कुआं, इन अ विलेज एक गांव में। एक बार वहाँ पर एक बहुत गहरा कुआं था गांव में। There lived, there means वहाँ, लिव्ड रहते थे, the king Raja, of frog, of means का, फ्रॉग्स मतलब मेढकों का, टुगेदर, टुगेदर मीन्स साथ में, इकट्ठे, विथ, विथ मतलब साथ में, his family अपने परिवार मेंबर्स, अपने परिवार के सदस्यों के साथ, एंड रिलेटिव्स और रिलेटिव्स मीन्स संबंधी। एक बार एक एक छोटा सा गांव था जहाँ पे एक गहरा कुआं था, उसमें फ्रॉग्स का किंग रहते थे, मतलब मेढकों का राजा रहता था अपनी पूरी फैमिली के साथ इकट्ठे, और अपने संबंधियों के साथ भी वो रहता था। ही मतलब वह वॉज था, वेरी बहुत ज़्यादा, फेमस, फेमस मीन्स प्रसिद्ध था, देयर वहाँ पे वो बहुत ज़्यादा फेमस था, बहुत ज़्यादा प्रसिद्ध था, मतलब बहुत से लोग उसे जानते थे। बट परंतु, his own relatives, his means उसके, ओन खुद के, अपने, रिलेटिव्स संबंधी, did not like him much, like मतलब पसंद करना, हिम मीन्स उस किंग को, मच बहुत ज़्यादा, जो उस मेढक जो किंग था उसके जो संबंधी थे उसे बहुत ज़्यादा पसंद नहीं करते थे, मतलब उसे उस उसको लाइक नहीं करते थे। They always वे हमेशा, थॉट सोचते थे, ऑफ का, हार्मिंग, हार्मिंग मीन्स मतलब नुकसान पहुंचाना, हिम उस राजा को, मेढक के राजा को, मेढकों के राजा को वो मतलब उसके संबंधी हमेशा नुकसान पहुंचाने की कोशिश करने की सोचते थे। As a result, as a result मतलब परिणाम स्वरूप, इसका रिजल्ट यह हुआ, he had to leave, he had to leave मतलब वो छोड़ दिया, लीव मतलब छोड़ देना, the well कुएं को, एंड और बिकेम हो गया, रेंडर, रेंडर मतलब होता है बेघर, बेघर मतलब कि बिना घर के, होमलेस मतलब इधर उधर भटकना, रेंडर मतलब इधर उधर भटकना, होमलेस मतलब उसका घर न होके इधर उधर भटकना, मतलब वो अब अपना घर छोड़ चुका था और बस इधर उधर भटक रहा था, जो राजा था, जो मेंढक का मेढकों का राजा था।
The frog king मेंढक राजा बिकेम हो गया, वरीड, वरीड मतलब होता है चिंता करना, ऑफ का, वेयर टू लिव कहाँ, वेयर टू लिव मतलब वो कहाँ रहेगा। अपने वो तो अपना घर छोड़ चुका था, जो उसका कुआं घर था वो वो छोड़ चुका था, तो उसे चिंता रहती थी कि अब वो कहाँ रहेगा, कहाँ बसेरा अपना बनाएगा। सो he was अतः he was engrossed, engrossed मतलब वो लीन हो जाना, किसी चीज़ में बिज़ी हो जाना, वो मतलब बिज़ी हो गया, किसी चीज़ में लीन हो गया। In deep thought, deep thought मतलब गहरी विचार में डूब गया। इनग्रॉस मतलब डूबना भी होता है एक तरह से, मीन्स पानी में डूबना नहीं, एक तरह से विचारों में डूबना, सोच में डूबना। वो डूब गया कि किसी को भी चिंता रहेगी, क्योंकि जब जिसके सर पे छत नहीं रहेगा तो उसे तो चिंता रहेगी कि वो अब आगे कहाँ अपना जीवन बसर करेगा। तो उसी तरह मेंढक के राजाओं को भी रा, मेंढक के राजा को भी ये चिंता सता रही थी कि अब वो कहाँ रहे। तो वो सोचने लगा। एंड और did not know, वो नहीं जानता था, what could be done क्या कर सकता है, एट that moment इस क्षण, एट that moment इस क्षण मतलब उसे क्या करना चाहिए, वो क्या कर सकता है, उसे कुछ भी समझ में नहीं आ रहा था। ही थॉट वह सोचा, ऑफ टेकिंग, टेकिंग मतलब लेने का, ऑफ ऑफ टेकिंग मीन्स लेने का, रिवेंज, रिवेंज मीन्स बदला होता है। वो उसने बहुत विचार विमर्श करने पर ये निष्कर्ष निकाला कि मुझे रिवेंज लेना चाहिए, बदला लेना चाहिए, अगेंस्ट खिलाफ, his enemies अपने दुश्मनों के खिलाफ बदला लेना चाहिए। एंड और टीच देम, टीच मतलब सिखा सिखाना सिखाना होगा उन्हें, देम अ गुड लेसन एक अच्छा पाठ पढ़ाना होगा, मीन्स उन्हें मतलब कि दिखाना होगा कि मुझसे दुश्मनी लेने का क्या नतीजा होता है। वो मेंढ मेंढकों के राजा ने सोचा कि ऐसा मैं मतलब अपनी अपनी बेघर होने का उनसे बदला लूँगा। He was thinking वह सोच रहा था, हाउ कैसे, टू टेक रिवेंज कैसे बदला लेगा, as he was well aware जैसा कि he was वह जानता था, वेल मतलब बहुत अच्छी तरह, अवेयर जानता था, of the large number, of the large मतलब बहुत ज़्यादा संख्या, बड़ी संख्या, ऑफ his enemies. इस सेंटेंस का मतलब है वह सोचने लगा वो कैसे बदला लेगा, जैसा कि वह जानता है, पूरे तरह से अच्छी तरह से जानता है कि उसके जो दुश्मन है बहुत ज़्यादा संख्या में है, उसके दुश्मनों की संख्या बहुत ज़्यादा है। He knew वह जानता था, he would need some, he would need some मतलब उसे ज़रूरत होगी, नीड मतलब ज़रूरत होना, सम कुछ, सपोर्टर, सपोर्टर मतलब होता है आ, समर्थक, जो उसका साथ दें। तो उसने सोचा कि मुझ कि मुझे कुछ साथ देने वालों की ज़रूरत होगी, मतलब मैं अकेला ही बदला नहीं ले पाऊँगा, मेरी कोई सहायता करने वाला भी रहना चाहिए। ही थॉट वह सोचा, हाउ कैसे, टू गेट देम और कैसे अपने सपोर्टर को पाया जाए।
ये मतलब ये भी चीज़ें वो सोचने लगा। सडनली अचानक, his eyes means उसकी आंखें, फेल, फेल मतलब पड़ी, ऑन the king cobra, उसकी आंखें किस पे पड़ी, किंग कोबरा, एक राजा कोबरा के ऊपर, मीन्स सांप होता है उसका नाम है कोबरा, कोबरा के ऊपर पड़ी। ऑन मतलब पर। ही थॉट वह सोचा, ऑफ टेकिंग लेने का, the help सहायता, ऑफ कोबरा, कोबरा से सहायता लेने की सोचा, टू किल, टू किल मतलब मारने के लिए, ऑल his, all मतलब सभी, उसके kith and kins, kith and kin, kin मतलब होता है मित्र और रिश्तेदार संबंधी। उसने सोचा कोबरा की सहायता लेने के लिए अब और अपने रिलेटिव्स को, अपने सगे संबंधियों को मारने मारने में कोबरा की हेल्प लेने के लिए सोचा। The frog king asked, जो मेंढक राजा था, आस्क्ड कहा, डियर सर प्रिय महाशय, सर मीन्स महाशय, सून जल्दी, कोबरा टर्न राउंड, और जब ये सुना, ये डियर सर की आवाज़ सुनी, तो कोबरा ने टर्न राउंड, टर्न ना मतलब घूमा, मतलब एक टर्न टर्न राउंड मतलब घूम के देखा, अपना एक्सप्रेशन दिया, मतलब टर्न किया, घूमा। ही फाउंड वह पाया, that it was frog, यह फ्रॉग है, मीन्स ये मेंढक है, किंग जो मेंढक राजा है, who was asking him जो उससे पूछ रहा है, कह रहा है। मतलब ये कि जब मेंढक राजा जो था उसकी आंखें कोबरा पर पड़ी, क्योंकि वो सोच रहा था कि कैसे अपने सपोर्टर्स को जुटाया जाए, तो उसकी आंखें कोबरा पर पड़ी और कोबरा से कहा डियर सर प्रिय महाशय। और ये सुनकर कोबरा घूम के देखा कि कौन है भाई मुझे ऐसे बुला रहा है इतने अच्छे ढंग से, तो उसने देखा कि फ्रॉग किंग है, मीन्स मेंढक राजा है, और जो कि उससे कह रहा है, क्या कह रहा है। Then फिर कोबरा वाज सरप्राइज्ड, जो कोबरा था सरप्राइज्ड हो गया, आश्चर्यचकित हो गया। एंड और थॉट सोचा, हिमसेल्फ अपने आप सोचा, मीन्स अपने अपने मन में सोचा, वाई my enemy क्यों मेरा, मे माई मतलब मेरा, एनिमी एनिमी मतलब दुश्मन, the frog is calling me जो मेढक है, कॉलिंग मतलब बुलाना, मुझे मुझे क्यों बुला रहा है। मीन्स मेंढक और सांप तो दुश्मन होते हैं, तो उसीलिए कोबरा सरप्राइज्ड हो गया, आश्चर्यचकित हो गया कि भाई ये मुझे क्यों बुला रहा है, ये तो मेरा दुश्मन है। सो अतः ही आस्क्ड वह कहा, what are you desiring, और उस समझ गया कि कोई भी बिना स्वार्थ के बात तो करता है नहीं, तो ये भी, इसका भी कोई स्वार्थ ही है, कुछ है तभी तो ये मुझसे बात करने आया है, दुश्मन होकर मुझसे बात करने आया है। तो वो उसलिए उसलिए वो पूछा, कहा what are you desiring, desiring मतलब इच्छा होती है, तुम्हारी क्या इच्छा है, तुम आ, क्या करना चाह रहे हो, क्या बोलना चाह रहे हो।
Tell me in details, tell me बताओ मुझे, इन डिटेल्स, डिटेल मतलब विस्तार में, इन मतलब में, मुझे विस्तार में बताओ। The frog king said, मेंढक राजा ने कहा, I have come to make friendship with you. I have come मैं आया हूँ, I have come मतलब मैं आया हूँ, टू मेक फ्रेंडशिप, मेक मतलब बनाना, फ्रेंडशिप दोस्ती करने आया हूँ, विथ you तुम्हारे साथ, मैं तुम्हारे साथ दोस्ती करने आया हूँ। Will you accept, क्या तुम एक्सेप्ट करोगे, स्वीकार करोगे, my friendship मेरी दोस्ती को क्या तुम स्वीकार करोगे। एक्सेप्ट मतलब होता है स्वीकार करना। The snake said, सांप ने कहा, डियर फ्रॉग प्रिय मेंढक, we have many dissimilarities also. We have many हमारे पास, we have मतलब हैव मतलब पास में, हम, वी मतलब हम लोगों के पास, मैनी मतलब बहुत ज़्यादा, डिसिमिलैरिटीज, डिसिमिलैरिटी मतलब असमान असमानताएं मतलब भेद, बहुत तरह के भेद, ऑल्सो हमारे अंदर, हम दोनों के अंदर असमानता है, मतलब हम लोग एक जैसे नहीं हैं, ऑल्सो मतलब हम लोग भी एक जैसे बिल्कुल भी नहीं हैं। You are a frog, तुम मेंढक हो, एंड और I am a snake, मैं सांप हूँ। You are water dweller, you are मतलब तुम, वाटर मतलब जल, ड्वेलर मतलब वासी, तुम जलवासी हो, एंड और I am और मैं, लैंड ड्वेलर, लैंड मतलब भूमि, ड्वेलर मीन्स वासी, मैं भूमि वासी हूँ, मैं भूमि पे रहता हूँ, धरती पे रहता हूँ और तुम पानी में रहते हो, तो ये भी तो हमारे अंदर डिसिमिलैरिटीज़ है, हम लोग अलग अलग हैं, तो कैसे हमारी फ्रेंडशिप हो सकती है, हमारी दोस्ती कैसे हो सकती है, ये कोबरा कहने लगा। You are hopping creature, you तुम हो, हॉपिंग, हॉपिंग मीन्स होता है जंप करके चलने वाले, मीन्स फुदक फुदक के चलने वाले, क्रिएचर मीन्स होता है जीव, तुम फुदक फुदक के चलने वाले जीव हो। एंड और I am crawler, crawler means होता है रेंगने वाला, मंद गति से चलने वाला, मैं मंद गति से चलने वाला जीव हूँ। In spite of many dissimilarity, in spite मतलब बावजूद, ऑफ मैनी मतलब बहुत ज़्यादा, डिसिमिलैरिटीज़ असमानताएँ होने के होने के बावजूद भी, we are common, we are means common, हम लोग सामान्य हैं, सामान्य मतलब बराबर, एनिमीज़, एनिमीज़ हैं मतलब दुश्मन है, टू ईच अदर एक दूसरे के हम लोग दुश्मन भी हैं। How means कैसे, कैन मतलब सकना, अ फ्रेंडशिप एक दोस्ती, will grow, grow मतलब वृद्धि होना, बढ़ना, बिटवीन अस हम हम दोनों में, हम दोनों के बीच, हम हमारी इतनी बड़ी दुश्मनी है तो कैसे हम दोनों के बीच दोस्ती हो सकती है, कैसे हमारी दोस्ती बढ़ सकती है। कोबरा ने ऐसा ऐसा कहा। The frog king मेढक राजा, अंडरस्टूड, अंडरस्टूड मतलब समझ गया, दैट की the snake सांप है जो, वाज हेजिटेट, हेजिटेट मतलब हिचकिचा रहा है, मस मतलब संकोच कर रहा है, टू मेक, टू मेक मतलब बनाने के लिए, फ्रेंडशिप विथ मी, फ्रेंडशिप मतलब दोस्ती, विथ मी मेरे साथ, मतलब जो कोबरा सांप है उसे हिचकिचाहट हो रही है दोस्ती करने में मुझसे। The frog king said, मेंढक राजा ने कहा, you are absolutely right, तुम एब्सोल्युटली मीन्स बिल्कुल एकदम राइट हो, सही हो। स्टिल तब भी, यद्यपि, I am your enemy, मैं तुम्हारा दुश्मन हूँ। Our past generation, our means हमारी, पास्ट जनरेशन मतलब पिछड़ी पिछली बीते हुए जो पीढ़ियाँ हैं, have showed दिखाया है, इनमिटी, इनमिटी मतलब शत्रुता, टू ईच अदर एक दूसरे के साथ। जो मे मेढकों की जनरेशन है और जो सांपों की जनरेशन है उन उनमें पिछले जनरेशन में उन दोनों में बहुत ही शत्रुता थी, ऐसा देखा गया है। बट परंतु, I am now अब मैं, नाउ मतलब अब, हेल्पलेस हो गया हूँ, मीन्स बिना सहायता के हो गया हूँ, मेरा मतलब मेरी सहायता करने वाला कोई नहीं है, मैं अकेला पड़ गया हूँ। सो, अतः आई कम मैं आया हूँ, टू your door तुम्हारे डोर तुम्हारे दरवाजे पे, to get, to get means पाने के लिए, हेल्प सहायता पाने के लिए तुम्हारे पास आया हूँ, मीन्स तुम तुमसे सहायता मांगने के लिए आया हूँ। But if you do not help me, परंतु इफ़ यदि, you do not help me अगर तुम मेरी सहायता नहीं करते हो, गॉड will help me भगवान मेरी सहायता करेगा। God will help me means भगवान मेरी सहायता करेगा। The cobra realised, cobra ने महसूस किया, दैट कि the frog king मेढक राजा was really in danger, really means सचमुच, इन डेंजर खतरे में है। कोबरा ने महसूस किया कि जो मेंढक राजा है वो सचमुच खतरे में है, मुसीबत में है। सो, अतः he was eager, अतः वो ईगर हो गया, इच्छुक हो गया, टू नो जानने के लिए, अबाउट his danger उसके, अबाउट his danger means उसके खतरे को जानने के लिए इच्छुक हो गया, मीन्स जानना चाहा कि क्या उसका दुख है, क्या दर्द है, ए, शायद मैं उसे सॉल्व कर सकूं, उसकी प्रॉब्लम को दूर कर सकूं। The cobra said, cobra ने कहा, I see you, I see see you मतलब मिलना, देखना, मैं देख मैं देखता हूँ, आर ट्राइंग मतलब कोशिश कर रहे हो, to get, to get means पाने के लिए, my help मेरी सहायता पाने के लिए तुम कोशिश कर रहे हो, ट्राई कर रहे हो। Is there something क्या कोई बात है, I can do for you मैं तुम्हारे लिए कुछ कर सकता हूँ, मतलब ये जो कोबरा है उस फ्रॉग किंग से पूछने लगा। Then फिर the frog king मेंढक राजा ने एक्सप्लेन विस्तार में बताया, एवरीथिंग हर चीज़ को, टू the cobra cobra से हर चीज़ को पूरे विस्तार में बता दिया। एंड सेड और कहा, you have to come तुम्हें आना होगा, you have to come मतलब तुम्हें आना होगा, टू my kingdom मेरे राज्य में, किंगडम मीन्स राज्य में, एंड और किल मारना होगा, ऑल my enemies मेरे सभी दुश्मनों को तुम्हें मारना होगा।
मेंढक ने सारी बात कोबरा को कह दी और कह के कहा कि तुम्हें तुम्हें मेरे राज में आकर मेरे दुश्मनों का खात्मा करना होगा, मीन्स उसे मारना होगा। The cobra was surprised hearing it. जो सांप था, जो सांप कोबरा था, वाज सरप्राइज्ड आश्चर्यचकित हो गया, हियरिंग सुनते ही, इट यह सब बातों को सुनकर जो कोबरा था सरप्राइज्ड हो गया, आश्चर्यचकित हो गया, चौंक गया। He was engrossed, वह इनग्रॉस्ड हो गया मीन्स डूब गया, बिजी हो गया, in deep thought, in deep thought मतलब गहरी विचार में, गहरी सोच में पड़ गया। Then फिर he asked the frog king, फिर उसने फ्रॉग किंग से कहा, आस्क्ड मतलब कहा, फ्रॉग किंग से, मेंढक राजा से कहा, टेल मी बताओ मुझे, वेयर do you live, तुम कहाँ रहते हो, वेयर do you live मतलब तुम कहाँ रहते हो। The frog king said, उस मेंढक राजा ने कहा, I live in an old well, मैं रहता हूँ, I live in मैं रहता हूँ, मैं ओल्ड वेल में, ओल्ड वेल मतलब पुराने कुएं में रहता हूँ। Then फिर कोबरा थॉट, कोबरा सोचा, इफ़ यदि आई गो मैं जाता हूँ, विद the frog मेंढक के साथ, I will get मैं पा जाऊँगा, गेट मतलब पा जाऊँगा, लॉट ऑफ फूड बहुत सारा भोजन पाऊँगा, जैसा कि, एज मतलब जैसा कि, there will be large number of frogs, वहाँ पे there will be large number मतलब बहुत ज़्यादा संख्या में वहाँ पे मेंढक होंगे, इस तरह मुझे बहुत सारा भोजन भी मिल जाएगा। The cobra asked, cobra ने कहा, the king frog means राजा मेंढक से कहा, टेल मी बताओ मुझे, हाउ कैसे, I will able मतलब मैं योग्य होऊंगा, सामर्थ्य होऊंगा, टू रीच there वहाँ पर मीन्स रीच there means वहाँ पे मैं कैसे पहुँचूँगा, तुम जहाँ रहते हो वहाँ पे मैं कैसे पहुँच पाऊँगा। I have no feet मेरे पास पैर नहीं है, टू क्लाइंब अप ऊपर चढ़ने के लिए, the stony chink, stony chink मतलब स्टोनी मतलब पथरीली, चिंक्स मतलब होता है लकीरें, ऑफ the well कुएं की पथरीली लकीरों पर चढ़ने के लिए मेरे पास पैर भी तो नहीं है ना। If means यदि, we go हम जाते हैं, that place, that place मतलब उस जगह, यदि हम वहाँ जाते हैं उस जगह, I need a hidden place मुझे ज़रूरत होगी, हिडन मीन्स छिपने वाले जगह की, हिडन प्लेस मतलब छिपने वाले जगह की, to hide myself there, hide मतलब छुपाने के लिए, my self मुझे खुद को, देयर वहाँ पे छुपाने के लिए मुझे एक छिपने वाली जगह चाहिए। Because क्योंकि, I need, आई मतलब मैं, नीड मतलब ज़रूरत, टू बी मतलब होना, देयर वहाँ पे, टू एनकाउंटर, एनकाउंटर मतलब होता है मुड़ मुठभेड़, आमना सामना, एंड और, किल देम उन्हें मारने के लिए, वन बाय वन एक एक कर कर, मतलब कह रहा है कि मुझे एक छिपने की जगह चाहिए क्योंकि मुझे उनको मारने के लिए, उन उनका आमना सामना करने के लिए मुझे एक जगह चाहिए होगी, तभी तो मैं उन्हें वन बाई एक एक करके उन्हें मार पाऊँगा। कोबरा कह रहा है फ्रॉग से। The frog king said, मेंढक राजा ने कहा, you need not to worry. You मतलब तुम्हें, नीड मतलब ज़रूरत, not to worry चिंता करने की ज़रूरत नहीं है, अबाउट it इसके बारे में, अबाउट it मतलब इसके बारे में तुम्हें बिल्कुल भी चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। It's my responsibility, यह मेरी जिम्मेदारी है। रिस्पॉन्सिबिलिटी मतलब जिम्मेदारी, टू टेक, टेक मतलब ले जाना, यू तुम्हें, टू my kingdom मेरे राज में ले जाना, ये मेरी जिम्मेदारी है, इसके लिए तुम चिंता मत करो। There is a hollow, there means वहाँ, is a hollow वहाँ पे एक हॉलो है, मीन्स एक खोखली जगह है, नियर पास में, our well हमारे कुएं के पास एक खोखली जगह है, मीन्स एक होल है। You must live there happily, तुम वहाँ पे अवश्य, you must मतलब तुम अवश्य, लीव रह सकते हो, देयर वहाँ पे, हैप्पीली खुशी खुशी तुम वहाँ पे रह सकते हो। There will be no harm for you, वहाँ पे तुम्हें कोई भी नुकसान नहीं पहुँचेगा। नो हार्म मतलब कोई भी नुकसान नहीं पहुँचेगा, फॉर you तुम्हारे लिए, मतलब वहाँ पे कोई भी नुकसान तुम्हारे लिए नहीं होगा। The cobra consented to the proposal, cobra ने कंसेंटेड, कंसेंटेड मतलब होता है सहमति देना, हामी भरना, टू the proposal प्रस्ताव के लिए, ऑफ the frog king मेढक के प्रस्ताव के लिए हामी भर दी, मतलब सहमत हो गया। The frog king मेढक राजा did not know नहीं जानता था, दैट की कोबरा हैड मेड, कोबरा ने बनाया है, सम प्लान कुछ योजना बनाई है, फॉर हिमसेल्फ अपने आप के लिए कुछ योजना बनाई है। मीन्स कोबरा भी अपने मन में कुछ बातें अपने अपने स्वार्थ के लिए मतलब बना चुका था कि मैं ऐसा करूँगा ऐसा करूँगा, और इस बात से फ्रॉग राजा अनजान था। The cobra said, cobra ने कहा, टू हिमसेल्फ अपने आप से कहा, मीन्स अपने आप अपने मन में सोचते हुए कहा, I am very feeble, मैं बहुत कमज़ोर हो चुका हूँ। फीबल मीन्स कमज़ोर होना, नाउ अब, due to old age, due to मतलब कारण से, ओल्ड एज मतलब बुढ़ापे, बुढ़ापे के कारण मैं बहुत ही कमज़ोर हो चुका हूँ। So I will not be able, मैं योग्य नहीं हूँ, सक्षम नहीं हूँ, टू कैच पकड़ने के लिए, प्रे, प्रे मीन्स शिकार को पकड़ने के लिए, एवरी डे, एवरी डे प्रतिदिन मैं शिकार पकड़ने में सक्षम नहीं हूँ क्योंकि मैं बूढ़ा हो चला हूँ।
If यदि, I live there मैं यहाँ रहता हूँ, there will be no scarcity of food, there will be no यहाँ पे नहीं होगा, यहाँ पे नहीं होगा, स्कार्सिटी कमी, ऑफ फूड खाने का, भोजन की कमी यहाँ पे बिल्कुल भी नहीं होगी। सो, अतः the cobra said, cobra ने कहा, टू the frog king मेढक राजा से कहा। यहाँ पे एक चीज़ है कि ये जो बातें कह रहा है ये सांप की यहाँ पे भोजन की कमी नहीं होगी, मैं बूढ़ा हो चला, ये सब चीज़ें अपने मन में कह रहा है, ये फ्रॉग किंग से नहीं कह रहा है। अब सो अतः the cobra said, cobra सांप ने कहा, कोबरा सांप ने कहा, फ्रॉग किंग मेढक राजा से कहा, let's go चलो चलते हैं। What arrangement क्या अरेंजमेंट मतलब जो व्यवस्था, अरेंजमेंट मीन्स व्यवस्था, व्हाट मतलब क्या, have you made तुमने किया है, मेड मतलब बनाया है, किया है, फॉर मी मेरे लिए, टू रीच there वहाँ पहुँचने के लिए, मीन्स अपने कुएं तक पहुँचने के लिए तुमने क्या योजना बनाई है, चलो चल के देखते हैं। अरेंजमेंट मीन्स व्यवस्था, मतलब क्या तुमने व्यवस्था की है वहाँ पे, चलो हम लोग चल के देखते हैं। सो, ये स्टोरी थोड़ा लंबी है तो इसकी जो आगे की स्टोरी है हम नेक्स्ट वीडियो में लेके आएंगे। तब तक आप इस स्टोरी के साथ ही इंजॉय करिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। Thank you.